नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों बात करूंगा टाटा स्टील के स्टॉक के बारे में। शेयर की बात करें तो शेयर में लगभग आज के सेशन में तीन रुपए की गिरावट देखने को मिल रही है। लगभग तीन परसेंट स्टॉक नीचे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है आप सभी को <clears throat> 97 के भाव पर। इस शेयर में पिछले दो दिनों में लगभग पांच सात परसेंट की गिरावट आप सभी ने देखी है। अगर मैं इस स्टॉक की बात करूं तो ये स्टॉक एक हफ्ते में लगभग अगर आप टॉप से देखेंगे तो आपको नौ से दस परसेंट की गिरावट दिखा चुका है। इस गिरावट में एक बहुत ही शानदार खबर आई है ब्रोकरेज हाउस की तरफ से, जो मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं। दोस्तों इस स्टॉक में आप सभी को याद होगा तो दो दिन पहले टाटा ग्रुप में <clears throat> फ्राइडे के सेशन में एक मर्जर अनाउंस हुआ। सात मेटल कंपनीज जो टाटा ग्रुप की लिस्टेड है, मार्केट में कुछ लिस्टेड हैं कुछ नहीं है, लेकिन टोटल सात कंपनीज ऐसी हैं टाटा ग्रुप की जो मेटल्स के कारोबार में। उन सातों कंपनीज को टाटा ग्रुप ने एक अनाउंसमेंट करी कि हम एक करेंगे, मर्जर करेंगे और एक कंपनी रह जाएगी केवल, वो है टाटा स्टील की। उसके बाद सारे के सारे टाटा स्टॉक्स में जो भी जो भी मेटल्स काउंटर के हैं, like Tata steel, Tata steel long product, Tata Metaliks, इन सब में काफी बड़ी गिरावट देखी है। कल भी गिरे, फ्राइडे को भी गिरे। अगर अभी भी बात करूं तो टाटा स्टील लॉन्ग प्रोडक्ट आज भी दो ढाई परसेंट नीचे है। टाटा मेटालिक्स की बात करते हैं तो टाटा मेटालिक्स भी देख लेते हैं कि कैसा ट्रेड करता हुआ दिख रहा है आप सभी को। तो दोस्तों टाटा मेटालिक्स भी लगभग एक परसेंट के समथिंग नीचे है, तो आज तो फिर भी ठीक ठाक है, लेकिन कल और फ्राइडे को तो पांच पांच दस दस परसेंट गिरे, लेकिन टीआरएफ आज भी बड़ी गिरावट दिखा रहा है आपको। तो ये गिरावट क्यों हो रही है? और देखिए मार्केट भी डेज लो पे है। ऐसे में टाटा स्टील पे जो कमेंट्री है ये वो बताता हूं, उसके बाद मैं अपनी बात करता हूं। तो चलिए दोस्तों मैं सबसे पहले ये ओपन कर लिए। Brokerages see little impact of Tata Steel consolidation move, maintain stance. ठीक है, अभी देखते हैं पूरी न्यूज क्या है। The big consolidation drive by Tata Steel isn't expected to have any material impact on financial of the company over the long term. According to most brokerages, however, these brokerages have refrained from putting any target price or adopting a chance of rating stance in the absence of clarity in terms of financial benefit from synergies and the timeline invo-, involved. यानी कि ओवरऑल ये जो कहना चाह रहे हैं वो कह रहे हैं कि ये जो भी गिरावट है, ये जो भी चल रहा है उससे ज्यादा इंपैक्ट नहीं होगा, ये कंसोलिडेशन ही चल रहा है। अभी आगे देखिए, on September twenty third the company announce that it would be amalgamating seven subsidiaries with itself and their resources would be pooled to unlock shareholders value. कहीं ना कहीं ये कह रहे हैं जो ये सात कंपनीज का जो मर्जर है ये शेयर होल्डर्स के लिए वैल्यू क्रिएट करेगा।
However, it noted this would require several approvals. कुछ अप्रूवल्स लगेंगे इस मर्जर को अभी कंफर्म नहीं हुआ है क्या क्या अप्रूवल है, including from stock exchanges and the NCLT among others, तो इनसे अप्रूवल भी लगेंगे। जेपी मॉर्गन की बात करें जो ब्रोकरेज हाउस है, तो उनका मानना है maintain an overweight rating with a target price of 140 पर शेयर, यानी 140 रुपए का टारगेट प्राइस रख रखा है इन्होंने। The foreign brokerages see a very marginal impact from the consolidation drive by the drive on the financials of the company, यानी कि इनका मानना है कि लंबे समय के इनके लिए टारगेट जो है 140 के हैं। मोतीलाल, अगर मैं पूरी पूरी रिपोर्ट पढ़ूंगा तो बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी। मोतीलाल ओसवाल की बात करें तो इनका छोटा टारगेट है। The brokerage has maintain a neutral rating, इनका न्यूट्रल रेटिंग है और 106 रुपए का टारगेट है, ठीक है। एडलवाइज सिक्योरिटीज की बात करें तो इनका तो बहुत ही तगड़ा टारगेट देखने को मिल रहा है। Perceiving amalgamation as a prudent step, Edelweiss Securities has maintained its hold rating on Tata Steel with unchanged target price of 198.5 rupees per share. और ये होल्ड है तब इतना बड़ा टारगेट है, ये कुछ ज्यादा बड़ा हो गया। <coughs> सॉरी गाइस, <coughs> थोड़ी खांसी वगैरह चल रही है। टाटा स्टील की बात करें तो मैंने आपके सभी के साथ इसमें अपना व्यू भी शेयर करा था कि इन्वेस्टमेंट पर्पज से 95 टू 100 के बीच में जब मिलेगा तभी खरीदना है, अभी नहीं लेना है। तब 108 पे ट्रेड करता था। काफी सारे व्यूअर थे, कहते थे भाई आप बस सपने ही देखो, नहीं आएगा वहां, और एक महीने भी नहीं हुआ स्टॉक आपको 96 पे मिल रहा है आज। देखो स्टॉक मार्केट में लंबे समय के लिए खरीदने का सिर्फ ये मतलब नहीं होता कोई भी प्राइस पे खरीद लो, लंबे समय में तो ऊपर जाएगा ही। अगर आप नीचे खरीदते हो तो आपको ज्यादा पैसा बनेगा। यही चीज मैंने टाटा एलेक्स, एलेक्सी पे भी आपको शेयर करी थी <clears throat> जब 10,200 पे था। मैंने आपसे कहा अभी काफी बड़ी तेजी आ चुकी है ऑलरेडी, अब इंतजार करो। अगर आप 10 साल के लिए ले सकते हो तो क्या आप एक साल ऐसा वेट नहीं कर सकते कि मार्केट की करेक्शन में गिरने का इंतजार कर लूं मैं? आज वही टाटा एलेक्सी आपको साढ़े आठ, आठ हजार पे इजीली मिल जाता है। अगर टाटा स्टील की बात करूं तो 108 वाला 96 पे मिल रहा है, 10-12% आपके बचा रहा हूं मैं, और ये 10-12% अभी है। लेकिन अगर आप नीचे से का-, काउंट करोगे और लॉन्ग टर्म में देखोगे ना तो ये 10-12 कब 200% में कन्वर्ट हो जाएगा आपको पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि वो कंपाउंडिंग की पावर हो जाएगी। अब मेरे हिसाब से खरीदारी करने के बहुत अच्छे लेवल है, 93 रुपीज की price to book value, definitely आप खरीदना शुरू करें यहाँ से एंड अपनी पोर्टफोलियो में बनाए रखें। तो ये मेरी वीडियो टाटा स्टील के स्टॉक को लेकर, होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.